Hello friends, I am Neeru and most welcome to my channel Beauty and Hairstyles. Friends, आज मैं आपके लेके आई हूँ कि स्किन टोन और Undertone क्या होती है। जब आप हम फाउंडेशन मिक्सिंग करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि जब आप या फिर आप बिगिनर हो तो आपको प्रॉब्लम है कि स्किन टोन क्या होती है और Undertone क्या होती है, आपको वो समझ में नहीं आ रहा है। तो यही मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ। और जब आप फाउंडेशन मिक्सिंग करते हो एक पर्टिकुलर शेड बनाने के लिए तो आपको क्या करना पड़ता है। अब देखिए, अब दो चीज़ें हैं, एक है स्किन टोन, एक है Undertone. अब Undertone आपकी इस वेन्स से पता लगती है। यहाँ पे ना आप देखिएगा कि आपके यहाँ पे ना नर्व्स वेन्स होती हैं। जब आप इसको इस तरह से देखते हैं तो अगर जैसे कि अगर आपकी ये जो वेन्स हैं वो ब्लू कलर की आपको नज़र आ रही हैं, ब्लू पर्पल कलर की नज़र आ रही हैं, तो आप एक कूल Undertone के पर्सन हो। अगर वही वेन्स आपको थोड़ा ग्रीन कलर की नज़र आ रही हैं तो आप वार्म Undertone के पर्सन हो। अगर वही वेन आपको मिक्स्ड नज़र आ रही हैं कि आप कह रहे हो कि मुझे ग्रीन भी नज़र आ रही है, मुझे ब्लू भी नज़र आ रही हैं, तो आप इन दोनों के बीच में यानी कि न्यूट्रल Undertone के पर्सन हो, यानी कि ना तो आप कूल हो ना ही आप डार्क साइड हो यानी वार्म साइड हो, आप क्या हो, आप मीडियम Undertone के पर्सन हो। अब कभी-कभी कैसा ऐसा होता है ना कि आपको ग्रीन वेन्स ज़्यादा नज़र आती हैं और कहीं-कहीं ब्लू वेन्स नज़र आती हैं या पर्पल, ब्लू पर्पल वेन्स नज़र आती हैं। इसका मतलब है कि अगर आपको ग्रीन वेन्स ज़्यादा नज़र आ रही है तो आप वार्म Undertone की साइड ज़्यादा हो, कूल की साइड कम हो। अगर आपको ब्लू ज़्यादा नज़र आ रही है, ग्रीन कम नज़र आ रही है, तो इसका मतलब है कि आप कूल की साइड ज़्यादा हो और वार्म की साइड कम हो। सिंपल सी बात है। तीन है, कूल Undertone, वार्म Undertone और न्यूट्रल। तो आपको ये तो पता लग गया होगा कि Undertone क्या होती है। Undertone क्या होती है कि हमारा जो फेस दिखाई दे रहा है ना, उसके अंदर की जो टोन होती है, जो उसके, उसके अंदर जो चीज़ है, ठीक है ना, वो हमारी Undertone होती है। और वो क्या चीज़ डिसाइड करती है, हमारी वेन्स डिसाइड करती है कि हमारी वेन्स किस कलर की हैं। अब फाउंडेशन आते हैं, बहुत सारे कूल Undertone के भी आते हैं, बहुत सारे वार्म Undertone के भी आते हैं, न्यूट्रल Undertone के भी आते हैं। इंडिया में ज़्यादातर जो फाउंडेशंस आप देखोगे मार्केट्स में वो वार्म Undertone के होंगे, कूल के कम होंगे, क्योंकि जो इंडिया में जो इंडियंस हम लोग होते हैं ये ज़्यादातर वार्म की साइड ज़्यादा होते हैं, कूल Undertone के कम होते हैं, इस वजह से। और दूसरी चीज़ कि ये होता है कि दूसरी होती है हमारे की स्किन टोन।
अब स्किन टोन क्या होती है? अब आपने देखा होगा कि कोई फेयर भी होते हैं, कि इनकी डस्की कम्प्लेक्शन भी होती है, कोई मेरी तरह मीडियम भी होते हैं, ना तो फेयर की साइड है ना डस्की की साइड है, बीच में है, ठीक है ना, ऐसे भी होते हैं। तो इसमें क्या है कि अगर कोई पर्सन फेयर है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि वो सिर्फ कूल undertone का है। किस कोई डस्की यानी डार्क कम्प्लेक्शन की साइड है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि वो सिर्फ वार्म ही undertone का है। undertone कौन डिसाइड करेगी? हमारी वेन्स। तो फेयर पर्सन भी वार्म undertone का होता है। अब देखिए, अब तीन चीज़, अब ये, अब दूसरी चीज़ आती है हमारे स्किन टाइप की। हमारी स्किन टाइप क्या होती है? स्किन यानी कि स्किन टाइप, स्किन टाइप का मीन्स कि स्किन की जो टोन होती है, स्किन टोन, स्किन टाइप तो डिफरेंट थिंग, जो हमारी स्किन टोन होती है वो भी अलग-अलग तरह की होती है, जैसे कि फेयर, मीडियम और डस्की, या फिर मीडियम टू फेयर, यानी कि इनके बीच में, ना फेयर ना, ना फेयर है ना मीडियम है, इनके बीच में है। नेक्स्ट, जिसे गेहुआ कलर बोलते हैं जैसे कि। नेक्स्ट है कि ना तो मीडियम है ना डस्की है, इनके बीच में थोड़ा डार्क कम्प्लेक्शन हो जाता है, ठीक है ना। तो ये भी अलग-अलग तरह की होती हैं। अब जैसे कि आप स्किन टोन को देख के पहचान सकते हो, जो आप मेरी देख रहे हो, मेरे स्किन देख रहे हो, तो ये मेरी स्किन टोन है। सिंपल सी बात है, जो चीज़ आप देख पा रहे हो, जिस टोन को आप देख पा रहे हो, वो मेरी स्किन टोन है। That's simple. आप अपनी स्किन देखिए, जो कलर आपकी स्किन का है वो आपका स्किन टोन है। सिंपल सी बात है, ये है स्किन टोन, इसका नाम ही है स्किन टोन। दूसरा है undertone. अंडर देखिए, इसका नाम है undertone. अंडर मतलब जो इसके अंदर की टोन है, क्योंकि इसके जो हमारे, हमारे जो बॉडी के स्किन के ऊपर अंदर जो हमारी स्ट्रक्चर होता है वो वेन्स का स्ट्रक्चर होता है, इसी वजह से वो वेन्स हमारी undertone बनाती हैं, ठीक है ना। अब ये हमारे फेस से हमारी वेन्स नहीं दिखाई देती, इस वजह से यहाँ पे वेन्स इजीली दिखाई देती हैं, इस वजह से यहाँ से देखा जाता है। अब आपने देखा होगा बहुत कम पर्सन्स ऐसे होते हैं जिनकी स्किन ना बहुत पतली होती है। मैंने खुद देखे हैं, उनकी स्किन बहुत पतली थी, इतनी पतली थी कि उनकी वेन्स भी उनकी स्किन से दिखाई दे रही थी, यानी कि उनके फेस से दिखाई दे रही थी। यानी उनकी स्किन अगर ऐसा होता है ना किसी की वेन्स उसके फेस से दिखाई दे रही हों, इसका मतलब है कि उनकी स्किन बहुत ज़्यादा पतली है।
ठीक है। अब मेरी जो वेन्स है मेरे फेस से नहीं दिखाई देती, इसका मतलब है कि मैं, मेरी एक हेल्दी स्किन, स्किन टोन है, यानी कि एक हेल्दी लेयर है। लेकिन अगर पतली स्किन वाले हैं उनकी वेन्स जो है वो दिखाई देती है, जिनकी वेन्स दिखाई देती हैं इसका मतलब है कि उनकी स्किन बहुत ज़्यादा पतली है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखें। अब आपको पता लग गया कि undertone क्या होता है और स्किन टोन क्या होता है। इसी के अकॉर्डिंग हमारे फाउंडेशन की मिक्सिंग होती है। अब दो चीज़ें होती हैं, या तो पर्सन पहले undertone बना लेता है, मिक्स कर लेता है, या फिर अपनी स्किन टोन मिक्स कर लेता है, ठीक है। ये मर्ज़ी होती है। अगर आप, अगर हम इंडिया में हैं तो इंडिया में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। ज़्यादातर जो हमारे फाउंडेशंस होते हैं वो वार्म undertone में होते हैं। तो हम दो फाउंडेशन को मिक्स करेंगे तो हमारे एक पर्टिकुलर स्किन टोन क्रिएट हो जाएगा। अब मान लीजिए आपने एक फेयर फाउंडेशन लिया, एक डार्क फाउंडेशन लिया, आपने उन दोनों को मिक्स कर दिया सेम क्वांटिटी में, तो उनके एक बीच का शेड बन जाएगा जो कि मीडियम शेड होगा। अब लेकिन आप चाहते हो कि मुझे उस शेड से थोड़ा लाइट चाहिए, यानी कि मुझे डार्क नहीं चाहिए। लाइट करने के लिए आप उसमें लाइट फाउंडेशन ऐड करोगे तो थोड़ा लाइट हो जाएगा, लेकिन आप चाहते हो कि मुझे सिर्फ थोड़ा डार्क चाहिए, उसमें थोड़ा डार्क फाउंडेशन ऐड करोगे तो वो डार्क हो जाएगा। कॉमन सी बात है, ठीक है ना। तो स्किन टोन के अकॉर्डिंग मिक्सिंग होती है ये। और फिर undertone भी इसमें ऐड होती है। Undertone इज़ कि undertone कौन सी है, वो कौन सा हमने पिगमेंट ऐड करते हैं। इसकी वीडियो पहले भी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, मैंने ऑलरेडी मिक्सिंग करके भी पर्टिकुलरली दिखाई हुई है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है ना। तो इस तरह से हम स्किन टोन और undertone के अकॉर्डिंग मिक्सिंग करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये मिक्सिंग जो होती है ना हमारी, हमारे पिगमेंट जो हम ऐड करते हैं उससे अपनी undertone चेंज हो जाती है। वैसे क्योंकि मैं, मैं इसलिए बोल रही हूँ कि इंडिया में ज़्यादातर फाउंडेशन वार्म undertone में ही आते हैं, क्योंकि इंडियन में ज़्यादातर वार्म की साइड होते हैं, कूल की साइड कम होते हैं, क्लाइमेट का फ़र्क होता है ये सब कुछ, ठीक है। तो इस तरह से हम देखते हैं इनकी मिक्सिंग्स मैं एक बार फिर से आपको करवाऊंगी, डोंट वरी। तो स्किन टोन और undertone, आज का टॉपिक यही था कि स्किन टोन और undertone में क्या फ़र्क होता है। So friends, I hope so कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hair styles पर मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.